Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जिसका आपको इंतजार था वो चीज आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन हाँ, यूपीएसआई की जो 9534 वैकेंसी है, ये नोटिस उसके लिए नहीं है। अगर आप उसके लिए वीडियो देख रहे हैं तो छोड़ दीजिए, क्योंकि मैंने थंबनेल पे ही बता दिया यूपीएसआई गोपनीय वाले जो पद आए थे एएसआई के साथ, उनके लिए है ये नोटिस। ठीक है, नोटिस को पूरा देखो, जिन लोगों ने यूपीएसआई का एग्जाम दिया वो भी देखो, क्योंकि जो प्रक्रिया इसके DV/PST में अपनाई जाएगी वही प्रक्रिया हूबहू आपका यूपीएसआई में भी अपनाई जाएगी, जो कि 9534 वैकेंसियों पर आपकी भर्ती आई थी। ठीक है, तो पहले देखो, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। ऑफिशियल नोटिस आ चुका है, जाकर के साइड पे आप चेक कर सकते हैं। 31 दिसंबर 2021 को आया है। साफ साफ लिखा है, उत्तर प्रदेश पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक एएसआई, ठीक है, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती 2020 के अंतर्गत अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण के संबंध में प्रक्रिया। अभिलेखों की समीक्षा यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और शारीरिक मानक परीक्षण किया जाएगा इनका, समझ रहे? अब देखो, ये सारी चीजें इसके बारे में बताई गई थी कि ये इतनी वैकेंसियां हैं। ठीक है, ये आपके जानने लायक बात नहीं है, जो आपके इंपॉर्टेंट है वो आपको बता देता हूं, फिर भी एक बार पढ़ के दिखा देता हूं। ठीक है, यहां पर लिखा है उत्तर प्रदेश पुलिस उपनिरीक्षक, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती निर्दिष्ट लिखित परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों में रिक्तियों की कुल संख्या को दृष्टिगत रखते हुए बोर्ड द्वारा श्रेष्ठता के आधार पर अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा के लिए बुलाए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या को विनिश्चित किया जाएगा। अभी किया नहीं, किया जाएगा, इसके लिए लिंक एक्टिवेट होगा। ठीक है, या जो भी नोटिस होगा भर्ती बोर्ड अपनी साइट पर बता देगा। इस हेतु बुलाए गए अभि अभिक्रियाओं में अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। ठीक है, आगे की वीडियो स्टार्ट करने से पहले UP police constable, UP लेखपाल के लिए सुन लेना, हिंदी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा हूं Unacademy पर। एक बार आओगे तो सारी चीजें आपको समझ में आएंगी, बता देता हूं आपको। दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी चल कर रहे हैं, चाहे यूपी लेखपाल हुआ, यूपी ट्रिपल एस सी पीटी हुआ, UP POLICE CONSTABLE हुआ, तो इन सभी से संबंधित कोर्स आपके Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पर चलाए जा रहे हैं। ये सारे एग्जाम की प्रिपरेशन आप यूपीपीएससी कैटेगरी और यूपी ट्रिपल एससी कैटेगरी के अंदर कर सकते हैं। इसमें जितने एग्जाम दे रहा है दिख रहा है वो तो है ही, और जो नहीं दिख रहा है जैसे यूपी लेखपाल, UP triple SC PET, UP police constable या उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी आगामी एग्जाम है सभी की प्रिपरेशन कर सकते हैं केवल एक ही Subscription के साथ। आपको Subscription यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी दोनों एक ही कैटेगरी है, उस कैटेगरी के अंदर आपको Subscription परचेस करना है। परचेस करने के दौरान अपने चैनल का नाम Indian Study, जो आपका नाम है, बस विदाउट स्पेस आपको अप्लाई करना है। आपको दिख रहा होगा चैनल पे Indian Study, ये आपको अप्लाई करना है विदाउट स्पेस, तो आपको कोई भी Subscription परचेस करने के लिए इंस्टेंट 10% का discount मिलेगा। और एक बार आप परचेस कर लोगे फिर आपका काम खत्म, आपका काम पढ़ने का है, बाकी काम Unacademy का रहेगा। तो इसलिए अगर आप आ, सारे एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे हैं, उत्तर प्रदेश के जितने भी अंदर, अंदर आगामी एग्जाम है, तो आप Subscription जरूर परचेज कर लीजिएगा और जरूर से चेकआउट कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। हाँ जी, नेक्स्ट है आपका कि यह परीक्षण एक समिति द्वारा संपन्न कराया जाएगा। इस समिति का स्वरूप निम्नलिखित में से यह है। क्या भैया समिति में कौन-कौन शामिल होगा? जनपद के जिला मजिस्ट्रेट द्वारा नाम निर्दिष्ट कोई डिप्टी कलेक्टर अध्यक्ष होगा और जनपद के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पुलिस अधीक्षक द्वारा निर्दिष्ट कोई पुलिस उपाधीक्षक होगा, या जनपद के जिला मजिस्ट्रेट द्वारा नाम निर्दिष्ट जिला शिक्षा विभाग का जिला विद्यालय निरीक्षक या बेसिक शिक्षा अधिकारी अथवा कोई अन्य राजपत्रित अधिकारी यानी कि जो गजिस्ट्रेट ऑफिसर होता है वो होगा। ठीक है, ये समिति के लिए गठन के लिए कौन-कौन होगा समिति में शामिल, ये आपको बता दिया गया है। यहां पर देखो, जहां विद्यमान शासनादेश के अनुसार अनुसूचित जाति, अनुसूचित, अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक एवं अन्य किसी श्रेणी जिसका प्रतिनिधित्व उपरोक्त दल में आवश्यक हो, वहां उस उनके प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करने हेतु बोर्ड द्वारा संबंधित जिले के पुलिस अधीक्षक द्वारा नाम निर्दिष्ट अधिक, अतिरिक्त अधिकारियों को सदस्य के रूप में रखा जाएगा। नामित किए जाने वाले ऐसे अधिकारी पुलिस विभाग में निरीक्षक स्तर में निम्न नहीं होंगे। ठीक है, ये वही समिति के बारे में बताया गया है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहां पर सुनना आपको। क्या मूल अभिलेखों, मूल अभिलेखों का मतलब होता है जो डॉक्यूमेंट आपके हैं ओरिजिनल वाले। मूल का मतलब होता है ओरिजिनल। मूर्खता नहीं दिखाना। कई लोग का, क्या करेंगे, जेरोक्स कॉपी लेकर के पहुंच जाएंगे वेरिफिकेशन करवाने, अरे तुम्हें भगा दिया जाएगा वहां से। मूल अभिलेख यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से ले जाने वो देखो। का मिलान आवेदन पत्र, आवेदन पत्र यानी कि जो एप्लीकेशन फॉर्म, जब आपने फॉर्म डाला था एसआई गोपनीय का और एएसआई का, तो उसमें उपलब्ध कराई गई सूचना तथा अपलोड किए गए प्रमाण पत्रों से किया जाएगा। यानी कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट फॉर्म भरते समय लगाए हैं उन्हीं का ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा एसआई गोपनीय और एएसआई की वैकेंसी के लिए। समझ गए? तो ये आपको इंडिकेशन दे रहा है भर्ती बोर्ड के अगर आपके पास अभी डॉक्यूमेंट तैयार नहीं है तो घन चक्करों डॉक्यूमेंट्स तैयार करवा लो, क्योंकि हम बहुत जल्दी आप लोगों का रिजल्ट दे करके आपको डीवी के लिए बुलाने वाले हैं। इनडायरेक्टली अगर ये बात समझ गए तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं। अभिलेखों की समीक्षा के दौरान बोर्ड किसी समिति द्वारा किसी प्रकरण का कोई संशय होने के कारण संदर्भित किए गए अथवा सीधे उनके संज्ञान में लाए जाने पर बोर्ड अपने स्तर से निर्णय लेकर निर्देश जारी कर सकता है। इस प्रकार बोर्ड द्वारा जारी किए गए निर्देश अंतिम माने जाएंगे। यानी कोई भी दिक्कत होगी तो भैया बोर्ड उस पर निर्णय ले लेगा और वो अंतिम निर्णय होगा। अब देखो क्या, अभिलेखों की समीक्षा के दौरान या समीक्षा के पश्चात चयन होने पर किसी भी समय में किसी भी अभिलेख को छल साधित, गलत या कूट यानी कि फर्जी मार्कशीट बना करके ले गए तुम या फर्जी कोई डॉक्यूमेंट बना करके ले गए, तो पहले तो आप पे मुकदमा चलाया जाएगा, वहां से तो आप निरस्त कर दिए जाओगे भर्ती से, मुकदमा लग चला दिया जाएगा, ठीक है। ये आपको यहाँ पर बताया गया है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखो भैया, यहाँ पर बताया अभ्यर्थियों की शारीरिक मानक परीक्षण हेतु मापदंड निम्न होंगे। क्या पुरुषों के लिए ऊंचाई कितनी है भैया? 163 सेंटीमीटर है। समान यानी कि जनरल के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के लिए, अनुसूचित जाति यानी कि एससी के लिए। अगर आप जनरल ओबीसी एससी कैटेगरी से हो और आपकी हाइट 163 सेंटीमीटर है तो आप मान्य हैं। अगर आप एसटी कैटेगरी यानी कि अनुसूचित जनजाति कैटेगरी से हो तो 156 सेंटीमीटर है। हाँ, हालांकि ये जो आपकी हाइट है यूपीएसआई में 168 सेंटीमीटर मांगी है, है ना, पहले ही बता दिया था कि यूपीएसआई के लिए नहीं है नोटिस। अब देखो सीना आपका 77 सेंटीमीटर बिना फुलाव के साथ और 5 सेंटीमीटर सीने में फुलाव चाहिए तो 82 सेंटीमीटर होना चाहिए। ये जनरल ओबीसी और एससी वालों के लिए। और कहीं अगर आप एसटी से हो तो अगर 75 सेंटीमीटर भी आपका चेस्ट है चल जाएगा, 5 सेंटीमीटर लेकिन फुलाव आवश्यक है, साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। महिलाओं के लिए हाइट कितनी है? अगर आप अगर आप ओबीसी जनरल एससी कैटेगरी से हैं तो 150 सेंटीमीटर की आपकी हाइट होना चाहिए, और अगर आप अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी कैटेगरी से हैं तो आपकी वन वन फोर्टी फाइव सेंटीमीटर आपकी हाइट होना चाहिए। लेकिन इनके लिए वजन अनिवार्य है, यानी कि 40 किलोग्राम से कम इनका वजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये सारे कुछ आपको बताया गया है। बाकी इसमें आप लोगों को निर्देश दिए गए हैं, ज़्यादा इतना आवश्यक नहीं है। और अभ्यर्थी से ये अपेक्षा की जाएगी कि वे दिए गए दिनांक और समय पर अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण हेतु उपस्थित हो। अभी दिया नहीं गया है, दिया जाएगा भर्ती बोर्ड के द्वारा, तो जब दिया जाएगा तो हम आपको देख लेंगे, ठीक है। बाकी आपका डीवी का क्या प्रारूप होगा ये इसमें बताया गया है, ठीक है। डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का और आपका शारीरिक मानक परीक्षण का जो भी प्रारूप होगा ये सारा कुछ इसमें बताया गया है। पढ़ करके टाइम वेस्ट होगा, जा करके ऑफिशियल साइट पर जा करके आप खुद एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया। तो ये ऑफिशियल नोटिस था, ऑफिशियल नोटिस आया, मैंने आपको बता दिया। तुरंत में ही आपका यूपीएसआई में का आने वाला है, इस बात को ध्यान रखना। तो रनिंग कर रहे तो करते रहना, रुकना नहीं बिल्कुल भी, समझ रहे। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।